इन सर्दियों के मौसम में गर्मा गर्म सांभर और सुपर सॉफ्ट इडली मिल जाए तो बस क्या बात है। लेकिन इडली सांभर बनाने की सोचो तो लगता है बहुत लंबा समय और मेहनत। तो चलिए आज हम बनाते हैं ना बिल्कुल इंस्टेंट कम मेहनत वाली, बिल्कुल होटल स्टाइल ज़बरदस्त टेस्टी सांभर और साथ में सुपर सॉफ्ट जालीदार नरम इडलियाँ। यकीन मानिए इसको आप एक बार ट्राई करेंगे तो तीनों वक्त इसी को खाने का मन करेगा, ऐसी recipe है ये। बिल्कुल hotel style super soft soft idli बनाने के लिए ज़बरदस्त टिप्स भी मैं बताऊँगी, कोई मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, फटाफट Instant Sambhar और इंस्टेंट इडली बनके होगी तैयार। Hi everyone, welcome to my kitchen cooking with Suneeta में आपका बहुत बहुत दिल से स्वागत है। अगर आपको मेरी कुकिंग वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें एंड फ्रेंड एंड फैमिली के साथ इनको शेयर ज़रूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं हम इडली बनाना। सबसे पहले बनाएंगे फटाफट सुपर सॉफ्ट इडलियाँ। इडलियाँ बनाने के लिए मैंने एक बड़ा बाउल लिया और एक कप में मैंने 1 कप यहाँ पे सूजी ली है। सूजी हमारी वही नॉर्मल होगी, बहुत ज़्यादा बारीक और बहुत ज़्यादा मोटी नहीं होनी चाहिए। ये सूजी मैंने इसमें डाल ली है। अब दूसरी ज़रूरी बात, इस जिस कप से आपने सूजी ली है ना उसी कप से हमें यहाँ पे दही लेना है। दही हमारा ताज़ा हो तो बहुत अच्छी बात है। मैंने दही भी इसमें अच्छे से डाल दिया है। अब हमें इसको मिक्स कर लेना है और अच्छे से हमें 1 से 2 मिनट इसको मिक्स कर लेना है और वो भी एक ही रोटेशन में आप करेंगे तो बहुत अच्छी बात रहेगी। आप इस तरीके से मिक्स कर लीजिएगा। हमारा बैटर अभी इतना ठीक है। बैटर में हम कोई पानी ऐड नहीं करेंगे, कोई चीज़ अभी ऐड नहीं करेंगे। इसको हम ढक देंगे करीब 10 मिनट के लिए। हम यहाँ पे इसको ढक के रेस्ट टाइम पे रख देंगे। इस हिसाब से जब हमारा जो बैटर अच्छे से सेट हो जाएगा उसके बाद हम इसको देखेंगे। अब हम बनाते हैं सांभर बनाने की एक और प्रोसेस। उसमें मैंने एक कटोरी ली है, कटोरी में मैंने गर्म पानी डाल दिया है। आपके पास यहाँ पे इमली हो तो बहुत अच्छी है, अगर इमली नहीं है आपके घर में तो आप यहाँ पे नींबू का सांभर में यूज कर सकते हैं। यहाँ मैंने इमली को डाल दिया है करीब 10 मिनट के लिए और ये उतनी देर में अच्छे से इसका अर्क छूट जाएगा और हमारा इमली का पन्ना बनके तैयार हो जाएगा। इसको हम साइड में
फटाफट बेसिक प्रिपरेशन करूँगी सांभर बनाने के लिए। सबसे पहले मैंने यहाँ पे नरेश की अरहर दाल ली है, इसे हम तुअर दाल भी बोलते हैं। ये सांभर के लिए बहुत ही परफेक्ट है। इस ये इसमें कोई पॉलिश नहीं होती है।
अब मैंने एक छोटी कटोरी अरहर की दाल ले ली है, तुअर दाल ले ली है। आप देख सकते हैं कितनी अनपॉलिश दाल है, इसमें कोई छिलका भी नहीं है, बहुत सा। अब मैंने यहाँ पे एक बाउल लिया है और उसमें एक कटोरी ये तुअर दाल मैंने इसमें डाल दी है। अब इसको मैं पहले धुलूँगी। इसमें मैंने एक गिलास पानी डाल दिया है और अच्छे से हल्के हल्के हाथों से इसको थोड़ा सा रगड़ के धुलूँगी जब तक इसका जो बटरी जो साफ पानी है ना ये बिल्कुल बटर बटरी वाइट हो जाएगा। आप देख सकते हैं कैसा पानी हो गया है। इसको धुलना बहुत ज़रूरी है। 1 से 2 बार मैंने इसको अच्छे से यहाँ पे मैं धुलूँगी। धुलने के बाद इसका जो पानी है इसको रिमूव करूँगी, निकाल दूँगी और उसके बाद अब मैं पानी डालूँगी यहाँ पे एक गिलास। एक गिलास पानी डालने के बाद अब मैं इस दाल को करीब 5 मिनट के लिए फूलने के लिए रख दूँगी। करीब 5% ये अच्छे से फूल जाए, 95% इसमें फूले ना।
अब मैं यहाँ फटाफट इंडक्शन को ऑन करती हूँ। उस पर मैंने रख लिया है अपना कुकर। कुकर में मैं यहाँ डाल दूँगी करीब तीन से चार चम्मच ऑयल। मैंने यहाँ सरसों का तेल का यूज किया है। तेल हमारा अच्छे से स्मोकी हो जाए और इसमें से अच्छे से धुआँ निकल जाए, फिर मैं यहाँ डाल दूँगी सबसे पहले जीरा। जीरा को थोड़ा सा चटकने दूँगी। उसके बाद मैं यहाँ पे डालूँगी थोड़ी सी राई, करीब एक चम्मच। एक चम्मच भर के मैंने यहाँ पे राई डाली है। राई को अच्छे से चटकने पटकने दो। उसके बाद मैं यहाँ पे डालूँगी, अब मैं यहाँ पे डालूँगी दालचीनी के दो टुकड़े। मैंने एक इंच करीब टुकड़ा डाल दिया है और एक मैंने तेज पत्ता यहाँ पे डाल दिया है। अच्छे से इनको धुल के डाला है। इनको हम ऐसे कभी ना डालें, सारे धुल के ही डालें। इनको हमें अच्छे से थोड़ा सा सौते हो देना है, बहुत ज़्यादा जलाना नहीं है। अब मैं यहाँ डालूँगी हरी सौंफ। सौंफ से फ्रेंड्स बहुत अच्छा सांभर में फ्लेवर आता है। और थोड़ी मैंने यहाँ पे डाल दी है मेथी के दाने और यहाँ मैंने चार से पाँच डाल दिए काली मिर्च के दाने। इन सबको अच्छे से रोस्ट करूँगी, थोड़ा सा सोते करूँगी, जिससे कि हमारे ये मसालों में अच्छे से फ्लेवर निकल के आए और हमारा ये सांभर बहुत अच्छा बने। बहुत इंस्टेंट बनाना बता रही हूँ, बहुत जल्दी बनेगा और एक ही बर्तन में सांभर और इडली बन के हो जाएंगे हमारे तैयार। आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा सारा मसाला अच्छे से हो गया है, थोड़ा सा रोस्ट। अब मैं यहाँ पे डाल दूँगी थोड़ी लाल मिर्च और आधी चम्मच से ज़्यादा मैं डाल दूँगी यहाँ पे हींग। अब मैंने कुछ सब्जियाँ पहले से ही चॉप करके रखी हैं। आपके यहाँ पे जो भी सब्जी अवेलेबल हो, मैंने यहाँ पे मटर, प्याज, हरी मिर्च, थोड़ी सी मैंने यहाँ पे अदरक और पंपकिन और थोड़ी सी कैरेट अच्छे से इनको मैंने चॉप करके रफली रख लिया था। अब मैं इन सब चीज़ों को इसमें डालूंगी। ये सारी ऑप्शनल हैं, आप चाहें आपके घर पे जो भी फ्रिज में पड़ा हो वो आप यहाँ पे यूज कर। खड़े मसाले हमारे अच्छे से सौते हो गए हैं। अब मैं यहाँ पे डालूंगी कुछ बारीक कटी हुई अदरक। अदरक मैंने तो दो जगह काटी थी, थोड़ी लंबी थोड़ी बारीक। अभी मैं बारीक वाली को ऐड करूँगी। इनको अच्छे से यहाँ पे थोड़ा सा भून लूँगी, बहुत ज़्यादा नहीं। अब मैं यहाँ यूज करूँगी कुछ सब चीज़ें, जैसे मैंने यहाँ पे एक प्याज डाला है। यहाँ मैंने दो प्याज काटे हुए थे, एक प्याज ये मैंने थोड़ा सा बारीक काटा है, एक थोड़ा रफली काटा है। आप देख लीजिए, मैं आगे डालूंगी। इनको अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाने दूंगी। यहाँ पे मैंने दो टमाटर काट के रख लिए थे, ये मेरे देसी टमाटर हैं। आप यहाँ पे अगर देसी नहीं है तो तीन टमाटर काट लीजिएगा। अब मैंने जब टमाटर डाले हैं तो एक चम्मच भर के मैंने नमक स्वाद के अनुसार डाला है। इन सबको अच्छे से स्टर कर लिया है, सारे मसाले अच्छे से पक रहे हैं। अब टमाटर जब अच्छे से पक गए हैं तब मैं यहाँ पे दो से तीन हरी मिर्ची और एक चम्मच भर के हल्दी पाउडर और एक चम्मच भर के मैंने यहाँ पे धनिया पाउडर और थोड़ा सा मैंने यहाँ पे गरम मसाला और आधी चम्मच मैंने यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर का यूज किया है। ये सारे मसाले मैंने घर पे ही अपने बनाए हैं और बहुत अच्छा कलर आ रहा है, आप देख सकते हैं सब्जी का। सारे मसाले अच्छे से पक जाएँ तब मैं यहाँ पे कैरेट डाल दूँगी और पंपकिन डाल दूँगी और पंपकिन के बाद मैं यहाँ पे डालूँगी मटर। आप ये सारी सब्जियाँ ऑप्शनल हैं, आपके यहाँ पे जो भी सब्जियाँ हैं आप वो सब्जियाँ यहाँ पे यूज कर सकते हैं। और सारी सब्जियों को अच्छे से स्टर कर लेना है। इस तरीके से जब स्टर कर लेंगे आप देख सकते हैं मसालों ने तेल भी छोड़ दिया है और सब्जी हमें पाँच परसेंट पकानी है। अब मैं यहाँ सांभर मसाला हल्दीराम का यूज कर रही हूँ। इस मसाले का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है सांभर में।
मैंने एक चम्मच भर के यहाँ पे ये सांभर मसाला डाल दिया है। इन सबको अच्छे से स्टर कर लूँगी। अब मैंने ये जो दाल रखी थी ना फूलने के लिए, अच्छे से फूल चुकी है सारी तुअर दाल मैंने इसमें डाल दी है। मिक्स इन कर लेना है, सारी सब्जियों को मिक्स कर लेना है और एक गिलास भर के मैंने यहाँ पे डेढ़ गिलास करीब पानी डाल दिया है। दूसरा प्याज आप देख सकते हैं मैंने यहाँ क्यूब्स में काटा है। होटलों में ऐसे ही आपको सांभर मिलेगा, सांभर में इस तरीके से आपको प्याज ज़रूर देखने को। फ्रेंड्स, अब मैं थोड़ा सा मीठा सांभर बनाने के लिए यहाँ पे मैंने गुड़ डाल दिया है और इधर मेरा इमली का जो अर्क है वो अच्छे से निकल गया है। इसको मैं स्टैंडर रख के कटोरी में अच्छे से छान लूँगी और जो एक्स्ट्रा इमली है उसको हटा दूँगी और इसको मैंने अच्छे से छान लिया है। अब मैं यहाँ पे इस इमली के रस को करीब आधी कटोरी डालूँगी, आधी कटोरी फिर मैं रख दूँगी इसको साइड में। होटलों में आपने सांभर खाया होगा तो थोड़ा सा इसका स्वाद बहुत अच्छा आता है, थोड़ा सा मीठा आता है, थोड़ा सा खट्टा सा। इसको मैंने इस तरीके से बनाया है। मैं यहाँ पे ढक्कन लगा दूँगी कुकर का और यहाँ पे तीन सीटियाँ लगने दूँगी। इधर मैंने देखा है कि मेरा जो बैटर है इडली का वो एकदम अच्छे से सेट हो गया है। आप देख सकते हैं कितना अच्छा सेट हुआ है, अच्छे से फूल गया है हमारी सूजी। और यहाँ अभी मैंने कुछ भी मिक्स नहीं किया है। इनको हमें अच्छे से फैट लेना है, अच्छे से मिक्स कर लेना है अभी एक से दो मिनट के लिए। इस तरीके से आप जब मिक्स करेंगे ना तो हमारी इडली बहुत फ्लफ़ी और बहुत ही सॉफ्ट बनके तैयार होगी। super soft इडली का बैटर हमारा एकदम तैयार है। अब मैं यहाँ पे आधी चम्मच नमक का यूज करूँगी। यहाँ पे आप जब नमक यूज करेंगे ना तो इडली बहुत ही सॉफ्ट बन के तैयार होंगी। सारे सांचे मैंने इडलियों के निकाल के साफ़ कर लिए हैं। यहाँ पे एक से दो बूंदें ऑयल की डाली हैं, कुकिंग ऑयल की, और इनको अच्छे से इसमें लगा देना है ऑयल को, जिससे हमारी इडली चिपके ना। जब हमारा बैटर लास्ट में तैयार हो जाए उसके बाद मैं यहाँ पे डाल दूँगी इनो। इनो को थोड़ा एक्टिवेट करने के लिए यहाँ पे मैंने थोड़ा दो से तीन चम्मच मैंने पानी का डाला है और एक ही रोटेशन में यहाँ पे आपको घुमाना है और तुरंत ही हमारे सांचे तैयार हैं। अब मैं यहाँ पे तुरंत ही इसमें बैटर डाल के इडली का इसमें रख दूँगी। ये इंस्टेंट इडली बता रही हूँ मैं। इस तरीके जब आप बनाएंगे ना फ्रेंड्स तो मिनटों में सारी इडली और सांभर बनके हो जाएगा तैयार। सुबह की भाग दौड़ में इस तरीके से जब आप खाना बनाएंगे ना तो सभी लोग बहुत खुश हो जाएंगे और बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होगा। यहाँ मैंने स्टैंड को पूरा तैयार कर लिया है, पूरा बैटर भर लिया है इसमें इडली का। यहाँ मैंने कुकर पे पहले पानी चढ़ा के रखा था, प्री हीट कर दिया है इसको। इसमें मैंने स्टैंड को सेट कर दिया है और मैं यहाँ पे एक कुकर का ढक्कन लगा दूँगी और यहाँ पे मैं करीब दो से तीन सीटी आने तक का इंतज़ार करूँगी। इधर जब तक सीटी आ रही है उधर मेरा सांभर एकदम बनके तैयार हो रहा है फ्रेंड्स, तब तक इसकी सीटी आ जाएंगी। सुबह की भाग दौड़ में इंस्टेंट इडली और सांभर बनाने का यह बहुत अच्छा तरीका है। इधर मेरी सांभर में सारी सीटियाँ आ चुकी हैं। ये सीटी अच्छे से रिलीज़ हो जाए, गैस इसकी रिलीज हो जाए, उसके बाद हम इसको खोल के देखेंगे।
तब तक मेरी इधर दो मिनट बाद अच्छी सी इडली भी पक चुकी है। इसको मैं ठंडा कर लिया है और ढक्कन खोल के देखा है तो हमारी इडलियाँ एकदम बनके हो रही हैं तैयार। इसको इडली चेक करने के लिए मैं यहाँ पे टूथपिक का यूज करूँगी। आप चाहे यहाँ पे चाकू हो तो उसका यूज कर लीजिए। इसको अंदर चारों तरफ देख लीजिए, अगर टूथपिक आपकी क्लीन निकल रही है तो हमारी इडलियाँ बिल्कुल बनके तैयार हैं। थोड़ा सा ठंडा कर लीजिए, उसके बाद स्टैंड को निकाल लेंगे और सारी इडलियाँ हम यहाँ पे निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं कितनी जालीदार बनी है और बहुत ही फ्लफी हैं। अभी मैं सारी इडलियाँ इस तरीके से निकाल लूँगी चम्मच से। आप चाहें तो यहाँ पे चाकू से हल्के हाथों से निकाल सकते हैं। ये लो फ्रेंड्स, होटल जैसे सुपर सॉफ्ट फ्लफी और एकदम मुलायम इडली हो गई हैं तैयार। मैंने सारी प्लेट में निकाल ली हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे 12 से 14 इडली बन के हो गई हैं तैयार। अब मैं यहाँ देखती हूँ कि हमारा जो सांभर है वो बिल्कुल बन के तैयार हुआ है। गैस अपने आप रिलीज़ हो गई है। आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर, टेक्सचर और कितनी टेम्पटिंग बन गई है। सारी दाल जो का दाना है ना, जो वो एक एक दाना दिख रहा है, हमें इस तरीके से थोड़ी थोड़ी मैश कर लेनी है और उसके बाद मैं यहाँ पे सर्विंग बाउल में डालूंगी। आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया है सांभर का और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है फ्रेंड्स। बहुत अच्छा बन के तैयार हुआ है। बिल्कुल पाँच से दस मिनट में ये हमारी इडली और सांभर बन के हो गई तैयार। फिर मैंने यहाँ पे हरी धनिया डाल दी है और इसको अच्छे से
ये देखिए आप ये इंस्टेंट इडली देख सकते हैं ना, एकदम रुई जैसी सॉफ्ट बनी है और बिल्कुल जालीदार आपको दिख ही रही होगी। ये देखिए इतनी सॉफ्ट इडली बन के तैयार हुई है। आप इस इडली को ऐसे ही बनाना चाहेंगे, वो भी मिनटों में। ये खास बात है इस recipe की, ज़रूर बनाइए, आपको बहुत ही पसंद आने वाली है। तो चलिए फटाफट करते हैं ना होटल स्टाइल इडली सांभर को हम सर्व। इस भरी ठंड में ऐसी गर्मा गर्म इडली सांभर मिल जाए ना तो सारे खाने इस इडली सांभर के आगे फेल हैं। ज़रूर बनाइए, बहुत ही आसान है। सुबह की भाग दौड़ में जब कुछ ना समझ में आए ना तो ये सबसे बेस्ट खाना रहता है। बहुत ही टेस्टी सांभर है, बनती है।
आप इसे ज़रूर बनाइए, किसी भी चीज़ के साथ इसे एंजॉय कर सकते हैं, चाहे बड़ा हो डोसा हो, चावल के साथ पर्सनली मुझे बहुत अच्छी लगती है। तो आपको ये मेरी इंस्टेंट होटल स्टाइल सांभर और IDLI recipe कैसी लगी आप हमें ज़रूर बताइए और हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिए, फैमिली फ्रेंड्स में इसको शेयर ज़रूर करिए।